faridabad के एनआईटी नंबर दो में महिला के साथ हुई धोखाधड़ी और ठगी के मामले में सामने आई सीसीटीवी फुटेज। इन वीडियोस को देखिए, मामले को जानिए और सतर्क रहिए। आज इनके साथ यह हुआ है, कल आपके साथ हो सकता है। यह ठगी गैंग काफी दिनों से faridabad में सक्रिय है और अलग-अलग जगह अलग-अलग कहानियों के साथ लोगों को बहला फुसलाकर उनके साथ लूटपाट की घटनाओं को अंजाम दे रहा।
ऐसे मैं जैसे घर से निकली ना तो एकदम इधर से दो दो नंबर की तरफ से एक जेंट्स आया, लड़का सा मतलब।
कहाँ निकले आप, कहाँ पर जा रहे थे?
मैं ए ब्लॉक पार्क जा रही थी,
दो नंबर ए ब्लॉक पार्क जा रहे थे आप?
दूध का डब्बा रख के तो मैं पार्क जा रही थी।
जी।
पार्क के उधर से जब आती हूँ तो दूध ले आती हूँ घर पे।
जी।
तो फिर क्या हुआ, मेरे को एक जेंट्स में लड़का मिला, उसने मास्क भी लगाया हुआ था। तो वो कहने लगा, आंटी जी मेरे को ऐसे है जयपुर जाना है, वो मेरे पास है ना कंपनी से मेरे को पैसे वैसे मिले हैं, वो बहुत सारे हैं, मेरे पास एक पाँच सौ का छुट्टा आप दे दो, आप पाँच सौ रुपया ले लो और मेरे को पाँच सौ का छुट्टा दे दो।
जी। हम्म। हम्म।
मैं कहा ऐसे है बेटा, मेरे पास तो पाँच सौ का छुट्टा है नहीं, और मेरे पास डेढ़ सौ रुपया पड़ा था, उसमें से मैंने पचास रुपया उसको मैं कहा बेटा तू चाय पानी के लिए ले ले और तेरे को प-, उसके लिए जाना है, ऑटो वोटो करना है, क्या साधन करना है, तो आप ऐसे करना। कह रहा आंटी कोई बात नहीं, आपके पास पाँच सौ रुपये पड़े ना, चलो भवानी वाले के पास उधर खुले कराने। अच्छा अभी तो हम गए नहीं, वो सामने से ना उधर से शिवालय की तरफ से दो मियाँ बीबी एप्पल आए। अच्छा दो मियाँ बीबी आए तो वो कहते हैं आंटी जी क्या हो गया, मतलब मिले हुए तो वो थे, मिली भगत थे, और मेरे से आन कहते आंटी क्या हो गया। मैंने कहा बेटा ऐसे हो गया, कोई पैसे वैसे कह रहा है मैं आ, उसमें जमा कराने बैंक में, उसमें कहीं गुमराह जैसे करता कर रहा हो। तो वही मैंने बोला मेरे को तो पता है नहीं, मतलब इतनी मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ और मैं इनसे ज़्यादा मैं आपसे बात नहीं करना चाहती। इतने वो लड़का वो कहने लगा कोई बात नहीं आंटी जी, इन्हें परेशानी है तो कोई, कोई बात नहीं, हेल्प कर दो आप।
जी।
मैं आखिर नहीं नहीं मैं तो जाती, मेरे को पार्क जाना है।
हम्म।
फिर मैंने बहाना बोला मेरे को डॉक्टर के पास भी जाना है।
हम्म।
तो वो कहने लगा ये तो मेरी मम्मी है।
हम्म।
अब मेरे को अंदर से नहीं पता जो ये दोनों मिली भगत हैं, वो मेरे को मम्मी बता रहा है, वो उसको कह रहा है, उसे ही वो कह रहा है मेरे अनजान हूँ, मैं इसको जानता ही नहीं हूँ।
जी।
अंदर से वो जान रहे हैं आपस में, जान रहे हैं। तो इन्होंने करते करते मेरे को यहाँ ले आए भवानी वाले के पास। क्या हुआ, जैसे ये मेरे को लेके गए ना, तो ये कह रहा है कोई बात नहीं, मैं आप, मैंने पचास दे दिए, तो उसने क्या करा, उसको पाँच सौ रुपया दे दिया। कह रहे कोई बात नहीं आंटी, इसकी हेल्प हो जाएगी, आगे जयपुर तक जा रहा है तो इसके पैसों की ज़रूरत है इसको। तो मेरे को ऐसे ले जाते ले जाते उसने अपनी घरवाली के कड़े उतार लिए। वो उतार के मेरे को ऐसे दिखा तो दिए, पर बेटा मैंने हाथ में उठा के नहीं देखे जो वो सोने के या वैसे पीतल के, तो उसने थैली में डाल दिए।
जी।
फिर मेरे से कहने लगा, जैसे इन्होंने मेरे को ऐसे गुमराह सा कर, जैसे कर दिया। फिर मेरे से कहने लगे ये फोटो बेटे ने देखी है, मैं ये आगे जा रहे हैं दोनों जेंट्स और मैं इनके पीछे पीछे, हम दोनों लेडीज।
हम्म।
फिर ये साइड में मेरे को कर दिया इन्होंने। मेरे से कह रहे आंटी जी आप एक मिनट के लिए ना अपने कड़े उतार दो। कड़े हाँ मेरे से कहा।
आपसे कहा?
तो उन्होंने कहा तो क्या नाम है, चलो मैंने की जब ये विश्वास कर रहा है, एक मिनट के लिए बोल रहा है, अपनी घरवाली के भी उतार लिए, मेरे भी उतार लिए। फिर कह रहा आंटी इस बंदे को है ना, उस दूसरे बंदे को विश्वास दिलाना चाहता था जो भाई देख आंटी ने भी उतार दिए, कड़े उतार दिए और ऐसे ऐसे वो है सब, मेरे पैसे बैंक में मेरे जमा करवाए आएंगे, वहाँ से पर्ची वगैरह ले आएंगे। फिर वो कहने लगा क्या आपका क्या भरोसा, आप आओगे नहीं आओगे। वो दूसरे लड़के से कहता है, बोला देख मेरी घरवाली ने भी कड़े दे दिए, वो देख आंटी के भी ये रहे। उन्होंने क्या करा, वो कड़े ऐसे बदल दिए बांध के अच्छे से, वो मेरी थैली में डाल दिए। तो मेरे से कह रहे हैं आंटी आप ये कड़े लेके अपने अपने, मेरा दिमाग नहीं था जो मैं कम से कम खोल के देखती। जब ये कह रहे आंटी मैं इस बंदे को है ना सुबह का भूखा है, मैंने इतना बोला मैं कि भवानी वाले से इनको कुछ खिला दो। कह रहे नहीं नहीं यहाँ नहीं खिलाता, यहाँ मेरे रिश्तेदार देख लेंगे, मैं इनको थोड़ा मुखी संग उधर साइड में रेड़ी है आगे की तरफ साइड में खिला दो।
आगे की तरफ ले जाओ।
वो मेरे को जब ये गए ना तो बेटा फिर मेरे को डाउट लगा थोड़ा, मैं भवानी वाले के पास यहीं गए साथ में फटाफट थैली खोली है मैंने, थैली खोली वो तो मेरे कड़े ही नहीं है, वो डुप्लीकेट दे दिए, वो मेरे पास पड़े,
कड़े बदल दिए आपके,
बदल दिए।
faridabad आप समझे ये गिरोह जो है, जैसा कि बता रहे हैं कि आंटी अब पहले तो अपनी जो है उनके साथी थी महिला, उनके कड़े उतरवा के थैली में बांध के रख दिए और उसके बाद आंटी जी से कहा कि आप अपने कड़े भी उतार दें, टॉप्स भी उतारे,
वो टोपस भी तो वो अंगूठी भी ले ली, अंगूठ अंगूठियाँ, एक अंगूठी है जो सच है और टोपस है और कड़े।
क्या क्या ले लिया आपसे जी? faridabad बड़ी ठगी है शहर में, एनआईटी एरिया में जो आप देख रहे हैं, एनआईटी दो में एक दो के चौक के पास आंटी जी के साथ ये हुआ है। कहीं भी किसी के साथ भी घट सकता है, इसलिए समझदारी से काम लें, बड़े बुजुर्गों को घर से बाहर अकेला ना भेजें और हो सके तो त्योहारी सीज़न में इस समय जो है कम से कम सोना पहने। बड़े बुजुर्ग तो खासकर इस बात का ध्यान रखें। और हिप्नोटिज्म का काम कह सकते हैं हम, या हम कह सकते हैं कि विश्वास में ले लिया, या बड़े बुजुर्गों को देखकर कुछ ऐसा किया जाता है, चाल चली जाती है। बड़े बुजुर्गों के साथ, यंगस्टर्स के साथ, जवा, जवानों के साथ ऐसा नहीं किया जाता, जहाँ तक खबरें आज तक हमें मिली हैं, बड़े बुजुर्गों के साथ ही ऐसा किया जाता है। faridabad फिर जोड़ेंगे आपको, आप देखते रहिए वॉइस ऑफ faridabad.